नमस्कार दोस्तों, मैं RohanSharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं 24 ऑफ दिसंबर 2022 के बारे में। 24 दिसंबर 2022 का दिन आप सभी के लिए कैसा जाने वाला है, कहां पर आप सभी को सावधानी रखनी है, क्या चीजें आप सभी को करनी है और क्या करने से आप सभी को बचना है, इसके बारे में हम आज बात करेंगे। साथ ही साथ हम बात करेंगे अचूक उपाय के बारे में, एंजल नंबर के बारे में, आज के अफर्मेशन के बारे में और magical time of the day के बारे में, जिसको करने से आप अपने इस दिन को और भी ज्यादा बेहतरीन यहाँ पर बना सकते हैं। आज का ये जो दिन है आप सभी के लिए काफी ज्यादा शानदार जाने वाला है। बहुत ही ज्यादा अच्छी एनर्जी यहाँ पर दिखाई देती है और कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं कि थोड़ा सा मन को संतुष्टि मिले ऐसा काम करने पर आपको और भी ज्यादा अच्छा लगता हुआ यहाँ पर नजर आएगा। It means कि आज के दिन में आप अपने मन को खुश रखने की कोशिश करिए और अपने मन के मुताबिक काम करने की कोशिश करिए, आप सभी को बहुत अच्छे रिजल्ट यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। बट सही काम, गलत कामों में इन्वॉल्व नहीं होना है, अच्छे ही काम करने की कोशिश यहाँ पर आपको करनी है। आज का ये जो दिन है फाइनेंशियली काफी ज्यादा अच्छा यहाँ पर दिखाई देता है। अच्छा गेन आप कर सकते हैं, अच्छा प्रॉफिट आप अर्न कर सकते हैं और अपने फाइनेंस को स्टेबल करने की कोशिश आप बिल्कुल यहाँ पर कर सकते हैं। इस तरह के योग यहाँ पर बनते हैं। और साथ ही साथ आज के इस दिन में आप अगर कोशिश करें तो नई अपॉर्चुनिटीज आपको मिल सकती है, नए रास्ते आपके खुल सकते हैं, नए लोगों से मुलाकात आपकी हो सकती है, नई चीजों पर प्लान अगर आप कुछ करना चाहते हैं तो वो डेफिनेटली कर सकते हैं। इस तरह के योग यहाँ पर जरूर बनते हुए दिखाई देते हैं। सो डेफिनेटली ये समय आपको काफी ज्यादा फायदा देता हुआ नजर आएगा और इस समय में आप एक अच्छे लेवल पे अपने आप को स्टेबल करते हुए नजर आएंगे। साथ ही साथ यहां पर देखा जाए तो इस समय के दौरान में आप सभी को दो चीजों पर फोकस जरूर करना है। पहली चीज, जो भी काम करते हैं बड़े आराम से, शांति से और मन को खुश रखते हुए करिएगा। मन को उदास रखते हुए कोई भी काम मत करिएगा, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। आज के इस दिन में अपने पेरेंट्स को खुश रखने की कोशिश करें और साथ ही साथ अपने गुरुजनों को और आपके अगर छोटे भाई बहन हैं तो उन्हें खुश रखने की कोशिश जरूर करिएगा। आज के इस दिन में दो चीजों पर आपको बहुत ज्यादा सावधानी रखनी है। पहली चीज, आप सभी को पैसों के लेन देन में थोड़ा सा सावधानी आज के दिन जरूर रखनी है। बहुत ज्यादा किसी को देना नहीं है, बहुत ज्यादा किसी से लेना नहीं है, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। और दूसरी चीज आपको जो ध्यान रखनी है आज के इस दिन में कि बहुत ज्यादा डिपेंडेंसी नहीं रखनी है किसी भी तरह से, नहीं तो वहां पर आपको परेशानी ज्यादा रहेगी। ओवर ट्रस्ट नहीं करना है, नहीं तो कहीं ना कहीं धोखा मिल सकता है। इस तरह के योग यहां पर दिखाई देते हैं। आज के दिन में सेहत को लेकर के भी थोड़ी सी सावधानी यहाँ पर रखने की जरूरत है। कहीं ना कहीं मन उदास हो सकता है या फिर ओवर थिंकिंग की वजह से आप ज्यादा परेशान हो सकते हैं और कोल्ड कफ या फीवर में से आपको कुछ भी यहाँ पर देखने को मिल सकता है। खासकर कोल्ड एंड कफ की कैलकुलेशन जो है वो ज्यादा दिखाई देती है, इसीलिए बहुत ज्यादा सर्दियों से बचने की कोशिश करिएगा और अननेसेसरी अपने आप को बाहर न निकालें, जहां पर जाने की जरूरत नहीं है वहां न जाएं, इस बात का विशेष ध्यान दीजिएगा। उम्मीद करता हूं कि आप सभी को किसी भी तरह की बीमारी से गुजरना नहीं पड़ेगा। रिलेशनशिप के लिए यहाँ पर देख लिया जाए तो ये समय काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट दिखाई देता है। आज के इस दिन में एक अच्छा रिलेशनशिप स्टेबल कर सकते हैं, इस तरह के योग यहाँ पर दिखाई देते हैं और एक अच्छे रिश्ते की शुरुआत यहाँ पर करी जा सकती है, इस तरह के योग यहाँ पर बनते हैं। उम्मीद करूंगा कि आप सभी बहुत आराम से और रिलैक्स होकर के अपने रिलेशनशिप को स्टेबल करने की कोशिश करेंगे और अगर कोई विवाद चल रहा है तो उन्हें खत्म करने का प्रयास यहाँ पर जरूर करेंगे। डेफिनेटली आप सभी को बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे और आप सभी एक अच्छे लेवल पे अपने आप को स्टेबल करते हुए महसूस करेंगे। आज के इस दिन में देश और दुनिया में यहां पर बात करें तो देश और दुनिया में भी चीजें जो है वो थोड़ी सी यहाँ पर स्टेबल होते हुए दिखाई देगी। बहुत ज्यादा कोई बहुत नेगेटिविटी नहीं दिखाई देती या कोई बहुत बड़ा हादसा होता हुआ नहीं दिखाई देता, बट हाँ कुछ नेचुरल एक्टिविटीज जैसे कि छोटे छोटे भूकंप के झटके इस तरह से यहाँ पर दिखाई देते हैं, जिसमें बहुत ज्यादा हानि नहीं है, बहुत ज्यादा नकारात्मकता नहीं है, बट फिर भी कुछ होता हुआ जरूर दिखाई दे, इस तरह के योग यहाँ पर दिखाई देते हैं। आज के इस दिन में राशियों के बारे में अगर हम बात कर लें तो वृषभ राशि, कर्क राशि, तुला राशि, धनु राशि और मीन राशि के लिए काफी ज्यादा अच्छा समय दिखाई देता है। नंबर्स में यहां पर बात कर लें, नंबर दो, नंबर चार, नंबर पांच और नंबर नौ के लिए दिन काफी ज्यादा शानदार दिखाई देता है। अल्फाबेट्स में यहां पर देख लिया जाए तो अल्फाबेट्स में A, C, D, F, I, H, K, R और वी आप सभी के लिए आज का दिन काफी शानदार दिखाई देता है। अब चलिए बात कर लेते हैं यहां पर आज के बर्थडेज के लिए। अगर आज आपका जन्मदिन है, आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। ईश्वर से ही प्रार्थना करता हूं कि आप सभी शानदार रहें और अपने इस दिन को और आने वाले साल को बहुत अच्छे से एंजॉय करते हुए नजर आए। अगर आज आपका जन्मदिन है तो आने वाला साल जो है वो कहीं ना कहीं खुशियां लेकर के आप सभी के लिए आ रहा है। आप सभी को बहुत सारी इच्छाएं पूरी करने का मौका मिलेगा, अपने मन की मुरादें आप पूरी कर सकते हैं और बहुत इंपॉर्टेंट ईयर बनता हुआ आप सभी के लिए नजर आता है। आप सभी को पूरा एफर्ट करना है, पूरा फोकस करना है और एक अच्छे लेवल पे अपने आने वाले साल को अच्छा करने की कोशिश करिए। डेफिनेटली आप सभी को काफी अच्छे फायदे यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे और बहुत अच्छे से आप अपनी लाइफ में बैलेंस होते हुए नजर आएंगे। तो इसीलिए इस साल के लिए अपने आप को प्रिपेयर कर लीजिए और सोच लीजिए कि क्या-क्या करना है और उसके लिए जी तोड़ मेहनत करना शुरू कर दीजिए। अब चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के वैदिक उपाय के बारे में। कौन सा उपाय करने से आप सभी को आज फायदा मिल सकता है, मन की इच्छाएं पूरी हो सकती है और किसी भी तरह की नकारात्मकता से आप अपने आप को दूर कर सकते हैं। देखिए, आज के इस दिन में आप सभी को दो चीजें जरूर करनी है। सबसे पहली चीज, अपने घर के मंदिर में आज कुछ मीठा बना के भोग जरूर लगाइएगा, भगवान को कुछ मीठा जरूर अर्पित करिएगा।
बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। और उसके बाद अपने हाथ से पूरे परिवार को खिलाइएगा, इससे भी काफी ज्यादा अच्छे परिणाम यहाँ पर देखने को मिलेंगे। आज के इस दिन में कहीं विशेष कार्य से अगर बाहर जाते हैं तो आप डार्क कलर का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैरून हो गया आपका, ब्राउन हो गया, ब्लैक हो गया, ब्लू हो गया, इस तरह के कलर का आप डेफिनेटली इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएंगे। आज के दिन में आप सभी को क्या करना है, व्हाइट आटा लीजिएगा, उस आटे को हल्का सा भून लीजिएगा, हल्का सा ब्राउन होने दीजिएगा और उसमें हल्की सी चीनी मिला दीजिएगा। और उसके बाद घर के बाहर अगर पेड़ पौधे हैं तो वहां पर उसे बिखेर दीजिएगा, चींटियों के खाने के लिए रख दीजिएगा। इससे आप सभी की परेशानियां दूर होगी और मेंटल स्ट्रेस काफी ज्यादा कम होता हुआ नजर आएगा। इसके अलावा आज के इस दिन में आप सभी को अपने बड़ों का मान सम्मान जरूर करना है, उनसे आशीर्वाद जरूर लेना है, उनका आदर सत्कार जरूर करना है, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। आज का जो वैदिक नंबर, एंजल नंबर रहेगा, ये भी काफी ज्यादा शानदार नंबर रहने वाला है। आज का एंजल नंबर है यहाँ पर six four six six four। बहुत इंपॉर्टेंट नंबर है, बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव नंबर है और आज का ये नंबर आप सभी के लिए नई खुशियां, नए ब्लेसिंग्स लेकर के आने वाला रहेगा। तो इसीलिए परेशान है, स्ट्रेस में है, इस नंबर को रिकॉल करें और अपने आप को खुश रखने की कोशिश जरूर कर लीजिएगा। आज के इस दिन में जो मैजिकल टाइम रहेगा ये रहेगा आपका दोपहर का समय 2:30 से लेकर के 4 o'clock तक का समय काफी ज्यादा शानदार रहेगा। इस समय में कोई भी कार्य कर ले, आप सभी को बहुत अच्छे परिणाम यहां पर देखने को मिलेंगे। आज का वैदिक अफर्मेशन भी आप सभी के लिए काफी ज्यादा शानदार रहने वाला है। नोट कर लीजिएगा प्लीज, आज का अफर्मेशन क्या कहता है। आज के अफर्मेशन में आप सभी को अपने आप को मिरर में लेकर देख करके या फिर अपने आप को बाहर खुली हवा में रख करके इस सेंटेंस को बोलना है जो मैं आपको बताने वाला हूं। The more I give the more I receive, ये आपको बोलना है। The more I give the more I receive, मतलब कि जितना मैं दूंगा उससे कई गुना ज्यादा मुझे मिलता जाएगा। इसीलिए आप सभी की खुशियां और आप सभी की सक्सेस आप सभी को मिलते हुए नजर आएगी। तो दूसरों को खुश करने का मौका रखिए, आप और ज्यादा खुश होते हुए नजर आएंगे, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। दूसरों के लिए अच्छा करेंगे, आपको और ज्यादा अच्छा मिलेगा। आज के दिन में इतना अच्छा मौका आपके पास जरूर बनता है। तो इसीलिए अपने दिन को शानदार करने की कोशिश करिए, हर तरह से अपने आप को खुश रखने की कोशिश करिए और अपने आप को ब्लेस समझिए कि आप एक बहुत अच्छा दिन यहाँ पर देखने वाले हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। इसके अलावा कुछ भी पूछना चाहते हैं, कुछ भी जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूं। धन्यवाद।